हाई दोस्तों मेरा नाम है रूची शुक्ला और इस वीडियो में मैं आपको भर्वा बैंगन कैसे बनाते वो बताने वारी हो अब भर्वा बैंगन बनाने जो इंग्रीडियन्स रही है वो है गरम मसाला, फल्दी पाउडर, अमचुर, राई का पाउडर, नमक, लहसुन और म तो स्टार्ट करके हमारे बैंगन से बैंगन को हम बीच में से काटेंगे इस तरह से जिसे हम सिप आधा काटने वाल है और बाकियों को भी सेम तरीके से कट कर देना अब हमारा मसाला रेडी करेंगे जो बैंगन के अंदर भरना तो उसके लिए मैंने लिया अलहसुन और मसाला फिर उसके बाद थोड़ी सी हर्वी और एक बड़ा चमच अंचुर पावडर का साथी साथ में मैं इसमें डालने वाली हू राइ का पावडर ये करीबन दो चमच राइन ने टेस्ट की साबसे अब हम इन सबको एक साथ मिक्स कर देंगे अच्छा निक्स कर देंगे अब अपनी कढ़ाई का साथ करेंगे जिसमें मैं डालने वाली हू राइ का तेल अब हम इसमें राइ का तेल डालेंगे मैंने तीन चमच राइ का तेल डाला हुआ है का लोजी में देल जाजा चाहिए आप और भी डाल सकते हैं अब हम हमारे बैंगन में मसाला भरेंगे जो हमने बनाया हुआ है इस तरह से आप मसाला अच्छी तरह से दबा दबा के भरना अंदर ताकि वो बनने के बाद भी उसमें रहे इस तरह से अब हम सभी बैंगनों में मसाला भर के त्रिकार कर लेंगे अब मैं इसमें मिर्ची डालने माली हूं मिर्ची को मैं छोटे एंब ही गड़ा करूंगी बीच पान दालूंगे है दालूंगी और इस तरह से मिर्ची को गावर की तुटल जाए आपका तेल कि गरम होbas szn we आप मैं इसमें हमारे जो बैंगन भर के मसाले के साथ रेडी हो चुके उसे एक खाके में सबको डाल दोंगी बैंगन को अब डाल दी दी आप च्की परासे कढाई में हमारे शारे हमें जा हुआ कि अब इसको मैं ने वाली हुआ जब तक पकनी जाते हैं जब तक हम इसे कढ़ाई में रखेंगे और इसे ढख कर देंगे पकनी के लिए जब तक अच्छे से एक साइट कूपना हो जाए अब हमारी कालोजी सैयार हो चुकी है अब देख सकते हैं अच्छी तरह से पक गई है चारोवर से अब हमारा जैस बन कर देंगे और एक कटोरी में से निकाल देंगे अब हमारा भरवा बैंगन तयार हो चुका है और अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए थैंक्यू